दर्शकों, रुद्राक्ष भगवान को अत्यंत प्रिय है और जो भी इसे धारण करता है उनको भगवान शिव का आशीर्वाद तो मिलता है। और ये शिव पुराण में कहा भी गया है कि इसको धारण करने के पश्चात आप जो भी दान करते हैं, ना सिर्फ उससे आपको जीवन और मृत्यु के चक्र से मुक्ति मिलती है, बल्कि शिवलोक को भी प्राप्ति होती है। हरे कृष्णा दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा। आज के इस श्रृंखला में हम चर्चा करने वाले हैं 13 mukhi rudraksh के बारे में। कहते हैं कि ये 13 mukhi rudraksh जिसको प्राप्त हो जाए वो कार्तिकेय के समान होता है, अर्थ और कामना देने वाला होता है, साथ ही ये दारुण पाप से भी मुक्ति दिलाता है। रुद्राक्ष अपने में ही एक विशेष फल का बीज है। इसमें कोई बहुत छुपी शक्तियाँ होती हैं, इसकी तरंगें होती हैं जिसका असर हमारे मस्तिष्क पर, हमारे विचारों पर, हमारे शरीर पर देखने को मिलता है। अब 13 mukhi rudraksh को एक देवमणि भी कहा जाता है। ये हमारे ये जो शुक्र और चंद्रमा के द्वारा शासित है, साथ ही व्यक्ति की भावनाओं और विचारों को भी शुद्ध करता है। साथ ही आप देख सकते हैं कि ये रुद्राक्ष पहनने के पश्चात भ्रम की अवस्था को दूर होती है, साथ ही निसंतान दंपतियों को भी ये संतान का आशीर्वाद देने वाला होता है। इसके अलावा कुंडली शक्ति को भी ये जागृत करता है, यह आज्ञा चक्र से संबंधित है। व्यक्ति को बुरे कर्मों से दूर करता है और साथ ही मानसिक विकारों से भी दूर करता है। अब इसे किसे धारण करना चाहिए, कौन इसे धारण कर सकता है? अब जिसकी कुंडली में शुक्र और चंद्रमा पीड़ित अवस्था में बैठे हैं या बुरे ग्रह से शासित है या प्रभावित होकर बैठे हैं, जिसका असर आप अपने जीवन में बुरा देख रहे हैं, इनकी दशा चल रही है और लेकिन आपको कोई शांति नहीं मिल रही है, आपको विभिन्न प्रकार की समस्याएं हो रही है, तो आप 13 mukhi rudraksh को धारण कर सकते हैं। साथ ही जैसे मैंने बताया कि ये आपके जो कुंडली शक्ति को प्रभावित करता है, इसके अलावा आपकी कम्युनिकेशन स्किल को भी मजबूत करता है। लेकिन कोई भी रुद्राक्ष धारण से पहले आप किसी जो है अनुभवी ज्योतिष की सलाह से इसे धारण करें। इसकी ऊर्जा को सक्रिय करने के पश्चात ही धारण करें यदि आप चाहते हैं कि इसका लाभ प्राप्त हो। अब 13 mukhi rudraksh जो है विभिन्न बीमारियों में हमारी रक्षा करता है। बहुत सी ऐसी बीमारियां जिसकी आप पर परेशान हैं या पीड़ित है, तो 13 mukhi rudraksh आपको निश्चित लाभ देता है। अब ये विकार जो है इस प्रकार के हैं जिसमें महिलाओं से प्रजनन संबंधी समस्याएं होती हैं, उसको ये दुरुस्त करता है, उसको सक्रिय करता है, उससे संबंधित कोई भी समस्या उसको भी ठीक करता है। इसके अलावा ये पुरानी पीठ के दर्द को भी दूर करता है, पुरुषों में नपुंसकता को भी दूर करता है। इसके अलावा किडनी से संबंधित समस्याओं को भी दूर करता है और साथ ही साधना में सिद्धि प्रदान करता है, यानी साधना में इतनी उच्च अवस्था में लेके जाते हैं जहाँ पे व्यक्ति को सिद्धि प्रदान होती है। यदि आप साधना के प्रति गंभीर है और आप चाहते हैं कि आपको साधना में सिद्धि प्राप्त हो, तो 13 mukhi rudraksh का धारण करना अनिवार्य हो जाता है। अब इसको धारण करने की विधि क्या है? आप किसी भी शुभ शुक्रवार को इसे धारण कर सकते हैं। प्रातः स्नान से निवृत्त होकर आप इस रुद्राक्ष को स्वच्छ जल में धोएं या गंगा जल में धोएं। धूप दीप अर्पण करने के पश्चात इनको शिवलिंग के पास रख दें और ओम नमः शिवाय का जाप करें 108 बार। इसके बाद शुक्र के बीज मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। तत्पश्चात आप पूर्व दिशा की ओर खड़े होकर इसे धारण कीजिए। इसके लिए पीला या लाल धागा ही प्रयोग करें।
काले धागे का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। कुछ नियम है, आपको इसका पालन करना चाहिए। आप अगर पालन करेंगे तो आपको इसका फ़ायदा होगा, अन्यथा आपको इसका दुष्परिणाम देखने को मिल सकता है। आप किसी प्रकार के भी मादक पदार्थ यानी अल्कोहल ड्रिंक से दूर रहें। नॉनवेज यानी मांसाहार पदार्थ से भी दूर रहना चाहिए आपको। नित्य नित्य इसकी पूजा करनी चाहिए। अगर कोई दुर्घटना परिवार में या कहीं आसपास घट जाती जिसमें आप किसी की जो है मृत्यु में आप हिस्सा ले रहे हैं तो उस उस समय आप इसे उतार के रख दें। शुद्धिकरण के पश्चात पुनः इसे धारण कर लें। इसके पश्चात आप अगर ये इसको किसी को ना दिखाएं, बार बार ना उतारें। इसके अलावा अगर ये कहीं से टूट जाता है तो इसको बहती नदी में प्रवाह कर दें। अब ये 13 Mukhi Rudraksh आपको चुनौतियों का सामना करने की हिम्मत देता है, साथ ही विजयी होने में मदद करता है। पहनने के पश्चात आपको आध्यात्मिक उन्नति का अनुभव होता है, साथ ही साथ सफलता और खुशी का भी अनुभव होता है। ये व्यक्ति की को गजब की आकर्षण शक्ति देता है, साथ ही व्यक्ति को सही रास्ता चुनने में मदद करता है। इसके अलावा ऐसे व्यक्ति जो कड़ी मेहनत के पश्चात भी अच्छा परिणाम नहीं देख पाते हैं तो 13 Mukhi Rudraksh उनको सही परिणाम हासिल करने में मदद करता है। इसके अलावा इसमें साक्षात कामदेव का आशीर्वाद प्राप्त है। जब आप इसे धारण करते हैं तो आपके व्यक्तित्व में गजब का आकर्षण आपको महसूस होता है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय है आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा आप अपने कमेंट हमारे WhatsApp नंबर पर डायरेक्टली कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें। इसके अलावा जितना हो सके हमारे चैनल को लाइक और शेयर करें। हरे कृष्णा।